Hi everyone, मैं आपका दोस्ट साहिल स्वागत करता हूँ अपने चैनल पे, आज आ रही है Tech News No. 115 तो शुरू करते हैं बड़या बड़या देश और दुनिया की टेक इंडस्ट्री से Tech News तो पहली न्यूस की बात कीज़े तो Google, Google Pixel 3 and Google Pixel 3 app डिलिस्टेट हो चुका है, मतलब बंध हो गया है, बनना, परसे मुझे इतना इंटरस्ट मी नी था इस फोन में मगर चलो एक Tech News थी, तो मैंने आपको पता दी Next News की बात कीज़े तो Vivo S6 आज लॉंच हो गया है 6.44 इंच की इस AMOLED पैनल के साथ या आता है, HDR10 सपोर्ट करते है 2400 x 1080 का स्क्रीन रेजोलूशन सिर्फ 181 ग्राम, बहुती लाइट विटेट फोन है Samsung Sinos 980, 5G वाले अपर मिड रेंज कह सकते है प्रोसेसर के साथ ये लॉंच किया गया है, LPDDR4X, 8GB गिराम मिलेगी 128GB स्टोरेज और 255GB स्टोरेज मिलती है 4500 mAh की बैटरी और सिर्फ चार्जर मिलेगा 18W का जो S5 था, उसमें 22.5W का चार्जर था, इसमें सिर्फ 18W का चार्जर मिलता है कैमरे की बात की जब ओरियो स्टाइल में आता है 48+, 8+, 2+, 2MP, फ्रंट कैमरा मिलेगा इसका 32MP EIS दोनों में सपोर्ट करता है, मतलब फ्रंट में भी और बैक में भी प्राइज मुझे थोड़ी ओर लगी, इतनी पसंद नहीं है नियमोड थाइस सो यूवान जो नियमोड 29,000 के पास बन जाता है और जो सेकंड वेरिन है 8GB 256, उसकी कॉस्ट है 3,000 यूवान जो नियमोड 32,000 के पास बढ़ जाता है तो मैं गहूंगा इस से अच्छा हम Redmi K30 Pro जो 3000 यूवान का था वो क्यों ना ले ले, इस प्रोसेसर से बेटर रहेगा नेक्स नियूस की बात की जातो, Huawei P40 Pro का आज DxO Mars 4 आ गया 128 पॉइंट के साथ टॉप पे आ गया है Oppo Find X2 और Mi 10 Pro को इसने बीट कर दिया 4 पॉइंट से 140 पॉइंट्स आए हैं इसके फोटो में और वीडियो में आए है 105 पता ही था कैमरा बहुत स्रॉंग होगा, इवन 108 मेगापिक्सल का कैमरा नहीं है 52 मेगापिक्सल का कैमरा है, तब भी बीट कर दिया मैं रेली एक्साइटिड हूँ इस फोन के लिए hopefully मैं next month जब China जाओंगा तो मैं आपको इसकी unboxing जरूर दूँगा और chances हैं ये शायद इंडिया में भी launch करने without GMS, without Google service तो next news की बात कीज़े तो Huawei की आरी, Huawei और चाइना में प्रोपोस किया है new protocol जो मुझे इतना पसंद नहीं आया, इसे हम कह सकते है kill switch type कह सकते हैं, इसमें ये होगा कि shut up command होगी अगर कोई बंदा कुछ against बोलता है company के या country के तो वो country उसी time आपका data, उस group of people का data monitor कर सकती है और कभी भी आपका internet बंद कर सकती है mostly IP address होते हैं जो वो हमारे address के base पे होते हैं अगर ये कह रहेंगे, हम IP address एक identity, person के identity के proof पे देंगे जिससे हमें easy track करना होगा तो मेरे साब से मुझे ये पसंद नहीं आये, क्योंकि जैसे मैं China में रहता हूँ मैं VPN यूज करता हूँ, जो भी करता हूँ, उस सब कुछ track होगा उनके पास मेरी ID का और अगर मैं कुछ against लिखता हूँ, चाइना के या कुछ भी बोलता हूँ तो वो मेरा कभी भी data बंद कर सकते हैं तो ये तो मेरा simple से एक example था तो इन्होंने ये propose किया है, पूरे word में, Huawei और चाइना ने आपको पता है, चाइना कुछ जाता ही censor करता है अपने citizen को और कुछ भी उसके against होता है, वो चाइना में कभी नहीं दिखाया जाता not even in TikTok और Weibo, उसी time ban हो जाता है, कुछ भी चाइना के खिलाफ बोलो तो मेरे साब से मुझे ये पसंद नहीं आया, इनका proposal मेरे तरफ से ना है तो next news की बात की जाए, तो Meizu, Meizu 17 का आज एक charger की विचर सामनी आई, जो कहरे है 30W का wire charger होगा, ये Apple में phone होएगा, जो Snapdragon 865 के साथ आएगा, दो वेरिट आएंगे Meizu 17 और Meizu 17 Pro, तो देखते हैं किस प्राइस बेर लाँच होता है, और कहते हैं ये काफी attractive प्राइस बेर लाँच होगा, Redmi K30 Pro को टकर जरूर देगा next news की बात कीजाए, तो कल हुआ था Honor 30S, लाँच अब कहरे हैं 15 April को Honor 30 and Honor 30 Pro लाँच होगा और कहरे हैं इसमें हो सकता है Kirin 985, कुछ दिन पहले भी मैंने बताया था, Kirin 985 नया प्रोसेसर आ सकता है flagship level का, तो उसमें ये भी हो सकता है, मगर साथ में कहरें कि Novo 7 Series भी April में आनी है, उसमें होगा Kirin 985 अब देखते हैं Honor 30 Series लाती है, या Honor 9 Series लाती है Kirin 985 प्रोसेसर, तो new flagship प्रोसेसर आएगा Kirin का, और 990 से चीपर होगा तो प्राइस इसका थोड़ा बेटर होगा, तो देखते हैं क्या करता है Honor इस बार Next News की बात की जाए तो आरी है Motorola Edge Plus, जी है Motorola Edge Plus का Bluetooth certified हुआ है और chances है ये इंडिया में भी आएंगे, मगर मुझे ज़्यादा इससे उमीद नहीं है, अपने भी Motorola का Razer Phone देखा था जो 1,24,000 पे लाउंच किया था, Snapdragon 710 वाले प्रोसेसर के साथ, इवन वो Galaxy Z Flip से भी महंगा था, त Redmi K30 5G वाला वेरियंट कह रहे हैं, ग्लोबली जल्दी आएगा, और शायद उसका नाम Mi 10T हो सकता है, जैसे Mi 90 लास नहीं आया था, वो Redmi K20 से के पार्ट था, Mi 10T, ये Redmi K30 5G हो सकता है, और शायद ये इंडिया में भी आएगा, क्योंकि बहुत धमाके होने वाले हैं इंडिय तो मेरे साब से Xiaomi ला सकता है Redmi K30 5G वाला वेरियंट, जैसे मैंने बहुत पहले एक में को लीक मिली थी कि इंडिया में आने के चांसे हैं, तो देखते हैं आता है ये नहीं आता, नेक्स और लाइगा, नेक्स न्यूस की बात कीज़े तो April में Xiaomi का एक और निव फोन आ सकता है Redmi सीरिस में और कह रहे हैं, इसमें हो सकता है Sony IMX682 वाला सेंसर और ये शायद Redmi Note 9 जो 5G वाला फोन होगा, उसमें यूस किया जाएगा, जैसे आपको पता है 64 Megapixel, Sony का IMX686 काफी मशूर है, अभी के नया प्रोसेसर थोड़ा सा उसके degraded अप कह सकते हैं, वो यूस किया जाए तो भी जैसे आपको पता Redmi Note 9 5G में कहा रहे हैं, ट्याना 800 वाला प्रोसेसर यूज किया जाएगा और ये सबसे चीपेस्ट 5G फोन बन जाएगा, तो भी कंपनी करेगी कहीना कहीं से कॉस्ट काटिंग, तो देखते हैं क्या कमाल करती है Redmi next month, मगर भी हमें तो Note 9 Pro series के नाम प जाए रेड्मी H series, मैंने चार वीक पहले नियाबर फर्स्ट मार्च को एक न्यूज दी थी, रेड्मी के दो न्यूज सीरिस आएंगी, रेड्मी K और रेड्मी H, रेड्मी K series आचोगे है K30 Pro वाली series और H वाली भी आने वाली है, ये भी कहरे हैं, एक निया mid range में हो सकती है मतलब जादा over expensive नहीं होगी, और ये काफी कमाल कर सकती है mid range phone में, मतलब 20-25,000 के range में ये आ सकती है, तो देखते हैं Redmi क्या कमाल करता है, चायना में तो Redmi कमाल कर रहा है, पस इंडिया में भी करें तो बढ़िया है, और divert नहों Poco के नाम पे, Redmi अलग रहा है, Poco अलग रहा है, शाओमी ये लग रहा है, वो जादा बढ़िया रहेगा, अगर ये rebrand करके Redmi को Poco में shift कर दें, और Redmi के ना लाएं, तो वो बात नहीं रहेगी, जो हमें Redmi से उम्मीद होती है, तो देखते हैं, क्या करते हैं, कल मैं लाओंगा आपको Realme 6 की एक review, मैंने वैसे मंगवाए को, याद ही नहीं रहता कि मेरे पस फोन भी पढ़ रहा है, आज बस अपना मैं check out कर रहा था समान, तो मुझे मिला seal box pack, तो really shocking, really irresponsible, कि कब का मैंने फोन लिया हुआ है, बाए करके लिया है, और मैंने अब तक इसकी वीडियो नहीं बनाई नद देखा इसको, तो देखते हैं कल इस फोन में क्या है, खास क्या बढ़िया रहता है, तो आज की वीडियो में बस इतना ही बढ़िया लागे, तो एक like जरूर कीजिए, न्यू है चैनल पर तो subscribe कीजिए, मिलते हैं जल्द ही, next वीडियो में जाहें वन्दे मातरम, see you tomorrow.